नमस्कार दर्शकों, मैं कीर्ति स्वागत करती हूँ आपका हमारे दूरदर्शन के इस विशेष कार्यक्रम में। अल्पसंख्यकों के कल्याण के लिए हमारी भारत सरकार कटिबद्ध है और इसके लिए कई तरह की योजनाएँ चलाई जाती हैं। इन्हीं योजनाओं में से एक है प्रधानमंत्री के पंद्रह सूत्री कार्यक्रम। इन कार्यक्रमों के अंतर्गत कई योजनाएँ शामिल हैं। उन्हीं योजनाओं में से है आर्थिक क्रियाकलापों के लिए अभिवृद्धित ऋण सहायता योजना। यह योजना कैसे अल्पसंख्यकों के कल्याण के लिए उन्हें सहायता प्रदान करती है और कैसे वह लाभान्वित हो रहे हैं, आज हम इसी विषय पर बातचीत करेंगे। और इसके लिए हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है झारखंड राज्य ग्रामीण बैंक के एजीएम संजय जी को। संजय जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
हाँ नमस्कार हाँ धन्यवाद।
साथ ही वित्त मंत्रालय भारत सरकार द्वारा मनोनीत झारखंड राज्य ग्रामीण बैंक की निदेशक डॉक्टर राजश्री जयंती जी को। राजश्री जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद। नमस्कार, धन्यवाद।
मैं पहला सवाल संजय जी से करना चाहूँगी कि झारखंड राज्य ग्रामीण बैंक की भूमिका अल्पसंख्यकों के कल्याण के लिए कितनी महत्वपूर्ण है?
जैसा कि आपको मालूम है कि <clears throat> झारखंड राज्य ग्रामीण बैंक, जिसको हम जेआरजी बैंक भी बोलते हैं, ये बैंक अपनी 445 शाखाओं और 2000 से ऊपर कस्टमर सर्विस पॉइंट्स के साथ झारखंड प्रदेश की तीसरी सबसे बड़ी बैंक है।
जी।
हम झारखंड प्रांत के चौबीसों ज़िले के लगभग सभी पंचायतों में हमारी शाखाएँ या हमारा बैंकिंग आउटलेट काम कर रहा है। हमारे बैंक के नाम से ही ये परिलक्षित होता है, ये ग्रामीण बैंक है और ग्रामीण क्षेत्रों में आर्थिक क्रियाकलाप में वृद्धि कर वहाँ की स्थिति, वहाँ के लोगों के जीवन स्तर में सुधार लाने का काम करने के लिए हम लोग यहाँ पूर्णतः कटिबद्ध हैं और इसके लिए हमारी सभी शाखाएँ और हमारा सभी आठों क्षेत्रीय कार्यालय इसके लिए प्रयासरत है।
जी। राजश्री जी, अल्पसंख्यकों के कल्याण के लिए अल्पसंख्यक विकास एवं वित्त निगम की स्थापना की गई। कब इसकी स्थापना हुई और आखिर इसका उद्देश्य क्या है?
अल्पसंख्यक वित्त निगम का निगमीकरण जो है वो 30 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को किया गया। धारा उन्नीस सौ छप्पन, कंपनी एक्ट उन्नीस सौ छप्पन और धारा 25 के तहत। और अभी जो इसका रूप है वो 2013 कंपनी एक्ट और धारा 8 के अंतर्गत इसका गठन किया गया। और जैसा कि अभी कह रहे थे संजय जी कि इसका उद्देश्य ही है कि अल्पसंख्यक समुदायों को ऋण देने और उनका जो पारिवारिक स्तर है, सामाजिक स्तर है, उसको ऊंचा उठाने के लिए एक सुदृढ़ प्रयास है। और ये जो अल्पसंख्यक है, जैसे इसके एग्जाम्पल में बोलूँगी, मुस्लिम हो गए, ईसाई हो गए, सिख हो गए, बौद्ध हो गए और 2014 में जैन समुदाय भी इसमें ऐड हुए। और सभी का यही समुदायों के लिए यही जो निगम है, उनका लगातार ये प्रयास है कि उनके सामाजिक स्तर में किस तरह से उच्चतर वो अपनी जीविका को कर सकें।
जी। संजय जी, अल्पसंख्यकों के कल्याण के लिए कौन-कौन सी ऋण योजनाएँ हैं?
बैंक बैंकों में जो योजनाएँ हैं सभी की सभी अल्पसंख्यकों को भी उसमें शामिल करती है। जैसे प्रधानमंत्री मुद्रा योजना हुई जिसमें हम तीन तरह के लोन देते हैं, शिशु, किशोर और तरुण, जिसमें पचास हज़ार रुपये से लेकर के दस लाख रुपए तक का ऋण उनको मुहैया कराया जाता है। उनकी गतिविधियों, जो अल्पसंख्यक हों या भी किसी समाज के किसी भी तबके के लोग हों, उनकी जो गतिविधियाँ हैं उसके अनुरूप उनको हम लोग ऋण स्वीकृत कर उनका, उनके गतिविधि में है पूंजी प्रवाह हम लोग करते हैं। उसके अलावे शिक्षा ऋण है, जो टैलेंटेड जो बच्चे हैं उनको एजुकेशन में कोई दिक्कत ना हो, उनको उच्च शिक्षा प्राप्त करने में, तो उसके लिए शिक्षा ऋण का प्रावधान है। उसके बाद हम है सो उसको कृषि ऋण भी देते हैं, जैसे किसान क्रेडिट कार्ड हो गया। तो इस तरह की बहुत सारी योजनाएँ हैं बैंक की, जो अब सिंचाई के लिए है, खेती करने के लिए है, डेयरी के लिए है, पोल्ट्री के लिए है, या और भी स्टैंड अप इंडिया है, जिसमें हम लोग है सो दस लाख रुपए से लेकर के एक करोड़ तक का ऋण उनको मुहैया कराते हैं, उनके गतिविधि के आधार पर और उनकी क्षमता जो है उसके हिसाब से।
ये जो भी ऋण योजनाएँ हैं उनकी ब्याज दरें क्या हैं?
ब्याज दरें सामान्यतः आठ से दस प्रतिशत के बीच में चलती हैं। जनरली जो भी हैं, जो अल्पसंख्यक वित्त निगम के जरिए जो ऋण होता है उसमें छः से आठ प्रतिशत के बीच में ब्याज का दर होता है और हर स्कीम के लिए अलग होता है। अब जैसे किसान क्रेडिट कार्ड है, किसान क्रेडिट कार्ड में अगर आ, हमारे जो लाभार्थी हैं या जो कृषक भाई हैं जिन्होंने किसान क्रेडिट कार्ड लिया हुआ है, अगर वो उसका सही तरीके से संचालन करते हैं तो उनको जीरो शून्य ये पे ब्याज दर पे उनको ऋण मिलता है।
जी। जयंती जी, महिलाओं को दिए जाने वाली मुद्रा ऋण योजना क्या है?
जी। मुद्रा ऋण योजना के लिए जो मोदी सरकार की योजनाएँ हैं उसमें हम देखेंगे कि महिलाओं के लिए और अल्पसंख्यक समुदायों के लिए जैसे लगता है कि ऋणों की बारिश हुई हो, तो इतना आसान है ये।
जी।
और जो अगर कहेंगे कि पाँच हज़ार से लेके दस लाख तक तक का जो ऋण है उसमें कोई राशि की सिक्योरिटी भी नहीं होती और ये पाँच साल तक इसका भुगतान कर सकती है। तो ऐसे अनेक महिलाओं को जो मैं जानती भी हूँ और ये मुद्रा योजना ऐसे है जिन्होंने जिनको कभी बैंक वो देखे नहीं थे और बैंक ने कभी न कभी उन्हें ठुकरा दिया था और बहुत सारे जैसे पेपर्स है या बहुत सारे ऐसे मांग करते हैं जिसमें लोग खुद पीछे हट जाते हैं कि नहीं, हमको बैंक से लोन नहीं चाहिए। तो इसके माध्यम से प्रधानमंत्री जी ने इतना सरल बनाया इस योजना को कि जो महिलाएँ हैं और अल्पसंख्यक समुदाय हैं और बाकी लोग भी, युवा भी, इसमें एक मुद्रा योजना का लाभ उठाकर बैंकों से वो ऋण लेती हैं और जैसे मैंने पहले कहा कि पाँच हज़ार से दस लाख तक का अगर वो लेते हैं तो उन्हें वो कोई सिक्योरिटी नहीं देनी पड़ती, कोई मॉर्गेज नहीं करना पड़ता और वो पाँच साल तक इसका भुगतान भी कर सकते हैं। तो इसमें एक तो कि स्वरोजगार के लिए वो ले लेते हैं और उसमें अगर हम स्वराज की, स्वरोजगार की बात करें तो इसके चलते अगर एक भी दुकान अगर खोलते हैं या कोई स्वरोजगार के माध्यम से जुड़ते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं दो तीन लोग और जुड़ जाते हैं। तो कहने का मतलब है कि समाज का जो स्तर है, पारिवारिक स्तर है, परिवार में आर्थिक सहायता है, वो लगातार इसमें सहयोग दे सकती हैं।
जी। संजय जी, ज़्यादातर जो ग्रामीण लोग हैं वो नहीं जानते कि इन योजनाओं का लाभ उन्हें कैसे लेना है। आप लोग समय-समय पर कैसे उन्हें जागरूक करते हैं और उन तक कैसे इन योजनाओं का लाभ पहुंचाते हैं?
जहाँ तक बात है झारखंड राज्य ग्रामीण बैंक की, तो हम डिमांड साइड क्रिएट करने के लिए कि आ, लोग जो हमारे प्रांत के लोग जो हैं, जो अपनी आर्थिक गतिविधियों को सुचारू रूप से आगे चला सकें, और जैसा कि आपने कहा कि बैंक की योजनाओं के बारे में उनको ज्ञात नहीं है, तो हम लोगों ने एक नया प्रयोग किया है।
जी।
नया प्रयोग क्या किया है कि वो रिजर्व बैंक की दिशा निर्देश के आलोक में ही हमने अपने प्रांत के चौबीसों ज़िले में फाइनेंशियल लिटरेसी काउंसलर्स, वित्तीय परामर्शदाता का नियुक्ति हम लोगों ने किया हुआ है, जिसमें ज़्यादातर फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा हमारी महिला परामर्शदात्री हैं।
जी। जी। जी।
वो सुदूर गाँव में जा कर के वहाँ पर फाइनेंशियल लिटरेसी का फाइनेंशियल लिटरेसी का कैंप आयोजित करती हैं और कैंप के माध्यम से वहाँ पे जो उपस्थित जन समुदाय होता है उस उसको हम बैंक की बैंक की योजनाओं के बारे में, बैंक से जुड़ने से उनको क्या लाभ होगा और बैंक से नहीं जुड़ पाए हैं अभी तक तो उनको कितना नुकसान हुआ, ये सारी जानकारी हम लोग देते हैं। और वो कैंप जो होता है वो है सो हम लोग टारगेटेड कैंप करते हैं।
जी।
आ, जो सीनियर सिटीजन्स हैं उनके लिए अलग है, जो फार्मर्स हैं उनके लिए अलग है, महिलाएँ हैं उनके लिए अलग है, स्कूल गोइंग जो बच्चे हैं उनके लिए अलग है। हम लोग चाहते हैं कि बचत की प्रवृत्ति भी लोगों में जागृत हो, तो इसके लिए हम लोग है सो स्टूडेंट्स को भी फोकस करते हैं, स्कूलों में भी जा कर के हम प्रोग्राम करते हैं और इसको और ज़्यादा आकर्षक बनाएं कि ग्रामीण जनता जो उतनी पढ़ी लिखी नहीं है, मतलब शिक्षा का पढ़ी लिखी तो है, मतलब शिक्षा का वो प्रसार वहाँ तक नहीं हो पाया है, जिसके कारण वो लगता है कि भारत सरकार की योजनाओं, बैंक की योजनाओं से पूरा लाभ नहीं उठा पा रहे हैं। तो उनको उस कैंप में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की सहभागिता हो, वो बैंक के बारे में, बैंक की योजनाओं के बारे में, सरकार की योजनाओं के बारे में जाने। तो हम लोगों ने एक और भी नया प्रयोग किया है कि हम लोग एक जादूगर के माध्यम से जो जादू दिखाते हैं, जादू दिखाने के क्रम में ही बहुत सहज तरीके से जनता के लोगों के जो वहाँ उपस्थित लोग हैं उनको समझ में आ जाए कि बैंक उनके लिए क्या कर रही है, वो उसकी उसकी जानकारी हम लोग वहाँ करते हैं।
जी।
और उसी में से बीच बीच में किसी महिला को या किसी फार्मर को स्टेज पर बुला करके उनसे फिर उनकी जो अपेक्षाएँ हैं बैंक के बैंक के लिए वो हम बताते हैं। साथ साथ हम ये भी बताते हैं कि ऋण लेकर के वो अपनी आर्थिक गतिविधियों को तो बढ़ावा बढ़ा सकते हैं, लेकिन उसको समय पर अगर वो चुकौती भी करते हैं तो उनका सिबिल में स्कोर बढ़िया रहेगा और उनका और उनके परिवार के कोई भी सदस्य भविष्य में भी बैंक के साथ जुड़ करके अपना आर्थिक कार्यक्रम को, अपने आर्थिक गतिविधियों को बढ़ाएँगे।
जी, आपने सिविल स्कोर की बात की तो ज़ाहिर सी बात है आर्थिक क्रियाकलापों के लिए सिविल स्कोर का बेहतर होना बेहद ज़रूरी है। इसको आप लोग कैसे समझाते हैं लोगों को?
हम जब भी हम किसी को, किसी भी व्यक्ति को किसी भी तरह का ऋण देते हैं और तो उनको पहले उनको उनको एक सैंक्शन लेटर दिया जाता है।
जी।
सैंक्शन लेटर में सारे टर्म्स एंड कंडीशंस उसमें डाले होते हैं। उनको है कि उनकी जो चुकौती का समय है वो कब से प्रारंभ होता है, और हम लोग ये कोशिश करते हैं उनको समझा देते हैं और उसके बाद फॉलोअप भी हमारे जो ग्राउंड लेवल पे हमारे जो ऑफिशियल्स हैं वो करते हैं कि पहला किस्त समय पर अगर वो चुका देते हैं तो उनको उनमें वो आदत बन जाती है कि हमको समय पर अपना किस्त भी चुकाना है, अपना काम भी करना है और इस तरीके से। और उनको इनको पता है अभी गा, अब गांव के जो लोग हैं वो भोले भाले बहुत नहीं रह गए, उनको भी पता है कि सिबिल का अगर स्कोर उनका ठीक नहीं रहेगा तो उनको आगे जा कर के बहुत ही मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। तो ये हम लोग अपने कैंप्स के माध्यम से और हमारे ब्रांच में जब लोग आते हैं तो ऋण स्वीकृति के दौरान ही उनको हम ये बता देते हैं।
जी। बैंक द्वारा समय-समय पर जागरूकता अभियान चलाए जाते हैं, लेकिन आप भारत सरकार द्वारा मनोनीत निदेशक हैं, लंबे समय से आप समाज सेवी भी रही हैं। सुदूरवर्ती क्षेत्रों में जब आप जाती हैं तो आपका कितना योगदान रहता है उन्हें जागरूक करने में? आप उन योजनाओं तक उन्हें कैसे जोड़ पाती हैं?
जी, ये तो चूँकि समाज सेवा में रहने के कारण गाँव में जाना ही होता है और गाँव में जब जाते हैं तो स्त्री, पुरुष, युवा सभी से मुलाकात होती है। तो सबके लिए चूँकि ग्रामीण बैंक अलग-अलग, जैसा अभी बता रहे थे संजय जी कि अलग-अलग भूमिका में ऋण का के मुहैया कराते हैं। तो सबसे पहले मुझे शिक्षा पे बहुत ज़्यादा चूँकि ज़ोर देती हूँ तो शिक्षा के लिए वो जो युवाओं हैं, युवाएँ हैं, चाहे प्रौढ़ शिक्षा भी है तो उनके लिए एक बताते हैं कि जैसे शिक्षा में जो लागत खर्च आता है, चाहे उनके ट्यूशन फ़ी हो, रहने की, रहने का खर्च हो, ये सारा जो एजुकेशनल लोन के माध्यम से वो ले सकते हैं और बहुत ही उनके जो उच्चतर शिक्षा है वो सुलभ हो जाती है। तो ऐसे में जो ग्रामीण बैंक है उस, उसके माध्यम से जो एजुकेशनल लोन है उसमें चूँकि इंटरेस्ट भी कम है और लोग उसमें ज़्यादा आकर्षित हों कि ग्रामीण बैंक से लोन ले, तो ये मेरा प्रयास रहता है। दूसरी बात कि जो स्वयं सहायता समूह एसएचजी ग्रुप है, वो लोग जो बनाती है उनमें जो आ, काम करने की प्रवृत्ति है उसके लिए लोन लेके वो चाहे आ, कोई भी लघु उद्योग करती है, छोटा पापड़ का बिजनेस करती है, अचार बनाती है, मधुमक्खी पालन करती है, तो ऐसे जो रोज़गार से जुड़ी हैं या जिनमें इच्छा है और स्वयं सहायता ग्रुप से, तो उनको मैं ये बताने की कोशिश करती हूँ कि चूँकि बैंक उसमें भी ऋण देती है तो ये बैंक पर जाए और बैंक के इसमें कार्यालय में जाए, जो भी उनका नियरेस्ट है, तो वहाँ जाकर वो अपनी एप्लीकेट दे सकते हैं और बता सकते हैं कि हमें ये ज़रूरत है, तो बैंक उसमें सहायता भी करती है। तो ये भी हम लोग उनको बताते हैं।
जी।
और छोटे-छोटे जो दुकान खोलने के होते हैं, ब्यूटी पार्लर होते हैं, टेलरिंग शॉप होते हैं, उनके लिए भी ये बता बताया जाता है कि आप ऋण लेकर ये काम कर सकते हैं। तो क्योंकि मेरा ये मानना है कि कोई भी स्त्री हो, कुछ ना कुछ गुण उनमें होता है और जब स्वयं सहायता से ग्रुप से जुड़ती हैं तो बहुत सारी महिलाएँ जो आपस में शेयर करती हैं अपनी भावनाओं को कि हम ये कर सकते हैं, हम वो कर सकते हैं, तो मेरा ये उद्देश्य रहता है कि मैं उनको बैंक से जोड़ूं। और साथ ही साथ ये भी कहना चाहूँ कि जब बैंक के पास वो जाते हैं तो उनको जो ऋण है वो लेते हैं और उनको कैसे चुकाया जाता है।
जी, जी।
तो एक तो है कि जो अभी बात हो रही थी कि क्रेडिट स्कोर जो सिविल स्कोर है वो बचाना है, क्योंकि हमें आगे अगर हम काम को बढ़ाना चाहते हैं, कि, किसी काम को हम कर रहे हैं और हमारा मान मान लीजिए हमारा दो शॉप अगर हमको लेना है तो उसके लिए और ऋण की ज़रूरत होगी, तो वैसे ऋण को लेने के लिए हमें क्रेडिट स्कोर को बचाना बहुत ज़रूरी है, तो इसलिए समय पर वो किस्त अदा करना ज़रूरी है।
जी।
दूसरी बात, मान लीजिए किसी कारण से किस्त अदा नहीं कर पाए तो एक सेटलमेंट की बात आती है, तो लोन लेने वाले और लोन देने वाले दोनों के बीच एक सेटलमेंट होती है और अगर लोन लेने वाले उस एप्लीकेंट के जो आकलन है उसको सही मानते हैं और आकलन में वो सही पाए जाते हैं तो सेटलमेंट उन दोनों के बीच होता है और एक समझौता हो जाता है कि चलो इतना में हम सेटलमेंट करते हैं। और एक बात, अगर बैंक से लोन लेने वाले इंश्योरेंस कंपनी से अगर टाई अप करते हैं तो फिर अगर किसी कारण से उनकी मृत्यु हो जाती है तो परिवार वाले उस भुगतान का दे नहीं होते बैंक जो लोन लेने वाले होते हैं।
जी।
तो उन अगर वो इंश्योरेंस इंश्योर्ड हैं तो बैंक जो है वो इंश्योरेंस कंपनी से वो रकम वसूल कर लेती है। तो इस तरह से ये लोन नहीं देने का, समय पर नहीं भुगतान करने का भी जो एक प्रोविज़न है वो भी मैं एजुकेट करने की कोशिश करती हूँ।
हाँ कीर्ति जी, मैडम के बात करने के क्रम में मैं इसको और आगे बढ़ाता हूँ।
जी, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
ऐसा है कि सिर्फ हम सिविल स्कोर के बारे में ही उनको नहीं बताते, हम सिर्फ उनको उनकी गतिविधियों के लिए केवल ऋण ही मुहैया नहीं कराते, बल्कि हम उनका एज गाइड, एज फिलोसफर भी हम उन, उनके साथ काम करते हैं, खास करके झारखंड राज्य ग्रामीण बैंक।
जी।
जैसा कि अभी मैडम ने कहा कि स्वयं सहायता समूहों के गठन के माध्यम से स्वयं सहायता समूह की जो दीदियां हैं जो उसमें हम एक्चुअली स्वयं सहायता समूह में कोई जेंडर वाला डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, महिलाओं का भी हो सकता है, पुरुष का भी हो
जी।
जी।
सकता है, बट महिलाओं से को हम लोग ज़्यादा है सो उसको प्राथमिकता देते हैं। उसका कारण यह है कि यह माना जाता है, माना जाता नहीं, ये लगभग सिद्ध है कि महिलाएं ज़्यादा फाइनेंशियली डिसिप्लिन्ड होती हैं, वित्तीय अनुशासन सबसे ज़्यादा महिलाओं में होती है और इसलिए हम उन, उनके साथ जुड़ते हैं।
जी।
और जहाँ तक बात है झारखंड राज्य ग्रामीण बैंक का, तो सिर्फ झारखंड प्रदेश में नहीं, झारखंड प्रदेश का तो अवधारण माने झारखंड प्रदेश है अस्तित्व में आया सन 2000 में, लेकिन जब ये बिहार प्रांत का भी जिस समय ये अंग था, अनडिवाइडेड बिहार था, उस समय झारखंड राज्य ग्रामीण बैंक जो उस समय में डिफरेंट क्षेत्रों में काम कर रही थी, उस समय हजारीबाग क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक भी था, गिरिडीह क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक था, पलामू क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक था, इस तरह सब मिलाकर के छः ग्रामीण बैंक थे।
जी। जी।
तो हजारीबाग क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक इसमें पायोनियर था बिहार स्टेट में, जो स्वयं सहायता समूह को बैंकिंग पार्लेंस में जोड़ने में, bank bank SHG linkage में। हम महिलाओं को ये भी बताते हैं कि अगर महिलाएं नहीं, जो भी हमारे ऋणी होते हैं, कि हो सकता है कि आप जिस गतिविधि के लिए काम कर रहे हैं, ली हैं, ऋण लिया है आप लोगों ने, और वो है गतिविधि किसी कारणवश, हो सकता है प्राकृतिक आपदा के कारण कुछ ऐसी भी समस्याएं आ सकती जो उनके नियंत्रण के विरुद्ध विपरीत हो, प्रतिकूल हो, तो वैसी परिस्थिति में आपको क्या करना होगा, आपका तो क्रेडिट स्कोर कब खराब होगा।
जी।
वहाँ पे बैंक एक एक और सुविधा उपलब्ध कराती है कि आपके ऋण की पुनर्संरचना की जा सकती है, जिसको रिफेजमेंट बोलते हैं या रीस्ट्रक्चरिंग, ताकि आपका जो रिपेमेंट शेड्यूल है उसको हम आगे बढ़ा दें और आपके क्रेडिट स्कोर को वो नुकसान न पहुंचाए।
जी। नुकसान ना पहुँचाए।
रीफाइनेंस जो बोलते हैं, रिस्ट्रक्चरिंग।
नहीं, रीस्ट्रक्चरिंग। हाँ,
जी, जी। जो जो बड़ा व्यवसाय करना चाहते हैं या फिर जो लघु एवं कुटीर उद्योग करना चाहते हैं, तो लोन की कितनी राशि निर्धारित है बड़े व्यवसाय के लिए या फिर लघु एवं कुटीर उद्योग के लिए?
ऐसा है ना कि जहाँ तक बात है कि ऋण की सीमा, तो ऋण की सीमा प्रधानमंत्री मुद्रा योजना जो है उसमें तो नियत की गई है कि पचास हज़ार रुपये तक की शिशु ऋण होगी, पचास हज़ार से पाँच लाख तक में वो किशोर होगा और तरुण में है पाँच लाख से दस लाख तक मैक्सिमम होगा, जो कोलेटरल फ्री होता है, जो मैडम ने आपको बताया।
जी। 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 जी।
अब है कि अगर मान लीजिए कि कोई शिशु से शुरू किया वो किशोर तरुण तक पहुँच गया, अब उसकी आवश्यकता अधिक ऋण सीमा की है, तो हम ये देखते हैं कि जो गतिविधि में वो संलग्न है उसको कितने सही तरीके से उसने चलाया, दूसरी उसकी क्रेडिट एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी क्या है, और उन वो जो जो नया व्यवसाय शुरू करना चाह रहे हैं या उसी व्यवसाय को बढ़ाना चाह रहे हैं तो उसकी सीमा क्या होगी। तो वहाँ पर हम लोग फिर आता है सिक्योरिटी एस्पेक्ट भी एक आता है कि वो जो ऋण हम दे रहे हैं वो चूँकि पब्लिक मनी है, वो हमारा बैंक का तो अपना पैसा होता नहीं है, वो जनसाधारण का ही पैसा, उसको हमको वापस भी लौटाना है। तो वहाँ पर फिर हम देखते हैं कि हमारे ऋण की सुरक्षा कहाँ तक है। और इसमें भारत सरकार ने भारत सरकार ने भी, भी और राज्य सरकार ने भी एक प्रावधान किया हुआ है कि क्रेडिट गारंटी फंड होता है, जहाँ पे अगर कोई व्यक्ति जो कोलेटरल नहीं दे सकता है, सिक्योरिटी नहीं दे सकता है, तो C G T M S M E का गारंटी ले सकता है।
जी।
अभी जैसे झारखंड सरकार ने एक नई योजना शुरू की है स्टूडेंट्स के लिए, छात्रों के लिए, उसमें गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड, जिसमें है कि जो अभिवंचित वर्ग के लोग हैं, जिसके बच्चे जो छात्र हैं वो मेधा मेधावी हैं, लेकिन आर्थिक समस्याओं के कारण वो है उच्च शिक्षा नहीं प्राप्त कर सकते हैं, तो झारखंड सरकार पंद्रह लाख रुपए तक की ऋण उसको चार प्रतिशत ब्याज के दर पे देने के लिए एक नई योजना लागू की, जिसमें हम लोग as M L I member lending institution Jharkhand राज्य ग्रामीण बैंक भी उसमें एम ओ यू को साइन किया है, और वहाँ हम उनको और ऋण मुहैया करेंगे जिसकी की गारंटी, अगर वो किसी कारणवश वो एन पी ए होता है तो उस परिस्थिति में झारखंड सरकार वो एक फंड ट्रस्ट फंड बनाई है, उस फंड से उसको बैंक को रिपे हो जाएगा।
जी। जी। जो ऋणी
और यही पर बात हो जाती है कि जब 2006 में जो प्रधानमंत्री के नए पंद्रह सूत्री कार्यक्रम है, जो वो एक महत्वपूर्ण मैं कहूँगी कि परिकल्पना है जो सिद्ध होती जा रही है, और उस परिकल्पना में ये है कि जो ऋण की जो प्रतिशत है वो अल्पसंख्यक समुदाय को उसका उचित, वही उसका लक्ष्य होता है और उसी लक्षित के लिए वो काम होता है।
जी।
और जैसा कि अभी संजय जी ने कहा कि ऐसे ही समुदाय समुदायों के लिए ये लाभ होता है। और अल्पसंख्यक में जैसे पता ही है कि ईसाई बौद्ध समुदाय हो, जैन समुदाय हो, पारसी समुदाय हो, ये सब आते हैं।
जी।
तो इन समुदायों को ऋण देने का जो प्रावधान है उन्हीं पर लक्ष्य करके ये प्रावधान किए जाते हैं। और यहाँ मैं एक बात और बताना चाहती हूँ कि अल्पसंख्यक जो है वो संस्कृत के दो शब्द अल्प यानी थोड़ा और संख्या यानी जो थोड़े संख्या में, अल्प संख्या में जो समुदाय हो तो वो अल्पसंख्यक समुदाय कहलाते हैं। और इन्हीं अल्पसंख्यक समुदाय को ध्यान में रखकर ये जो पंद्रह सूत्री कार्यक्रम है इसका लक्ष्य यही है।
जी।
जहाँ तक बात पंद्रह सूत्री कार्यक्रम या अल्पसंख्यकों के बारे में जो मैडम ने कहा तो हमारे देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी का जो स्लोगन है सबका साथ सबका विकास और सबका प्रयास, वो इसमें परिलक्षित होता है।
जी। जी। विकास।
ये जो योजनाएँ जो चल रही हैं, खास करके अल्पसंख्यक समुदाय में आप देखेंगी, कालांतर से यह देखा जाएगा, अगर आप उसको एनालाइज करें तो मुस्लिम समुदाय के जो लोग हैं उनमें शिक्षा का भी प्रसार उतना नहीं हो पाया, उनकी आर्थिक गतिविधियां भी है छोटे छोटे जो तकनीकी गतिविधियां उस तक ही सीमित रही, उसको एक और लेवल तक आगे लाया जा सके तो इसलिए ही ये अल्पसंख्यक वित्त निगम का भी स्थापना हुआ है।
जी।
जी, जी।
और बैंक की यह सारी योजनाएं ये कहीं पर भी कोई विभेद नहीं करती, और चाहे वो शेड्यूल कास्ट के लोग हों, चाहे वो शेड्यूल ट्राइब के लोग हों, चाहे वो ओबीसी हों, चाहे कोई भी है, कोई भी धर्म के हैं, उसको उनकी गतिविधियों, उनका जो टैलेंट है उनके पास, जो उनका पारंपरिक कार्य है, उसको अभी अब आप देख रही हैं ओडोप एक नई योजना आई है, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, तो उसमें ये नहीं है कि कोई खास समुदाय ही उसमें आएगा, जो भी उस डिस्ट्रिक्ट में है और उसमें काम करने की अभिरुचि रखते हैं या काम कर रहे हैं उनको उसमें जोड़े जाएंगे।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल।
प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना जो है ये इसमें है, वैसे सारे लोग जो पारंपरिक कार्य कर रहे
जी।
कार्य करें।
हैं तो उन उनका भी जीवन स्तर में सुधार हो, और ये सुधार तभी होगा। अब जैसा हम लोग जानते हैं कि भारत की जो इकोनॉमी है वो सेविंग बेस्ड इकोनॉमी है, वेस्टर्न कंट्रीज की जो इकोनॉमी है वो क्रेडिट
जी।
हम्म।
बेस्ड इकोनॉमी है। परंतु ये अब साबित हो चुका है कि कोई भी व्यक्ति अगर अपने जीवन में अपनी आर्थिक गतिविधियों को आगे बढ़ाना चाहता है, आय का अपना स्रोत है नया नया ढूंढना चाहता है, आय बढ़ाना चाहता है, तो उसको ऋण की ज़रूरत होगी, पूंजी की ज़रूरत होगी, और पूंजी सहज से उपलब्ध है अब बैंकों में।
जी।
और बैंक अब आ, सरकार की योजनाओं को लेकर के एकदम वो जैसे सरकार आपके द्वार है वैसे ही बैंक अब आपके द्वार है। अब है कस, जो कस्टमर्स हैं, हमारे ग्राहक हैं, हमारे किसान हैं, उनके पास है आ, विकल्प भी है, वो किसी भी बैंक को आ, चुन सकते हैं। और जहाँ पे उनको बहुत सहजता से ऋण मुहैया होता है, जहाँ पे उनको आत्मिक ये संबंध उनको प्राप्त होता है, वो आप देखेंगे तो उसमें हम लोग झारखंड राज्य ग्रामीण बैंक बहुत आगे।
जो जो ऋणी हैं जो ऋणी हैं, उनसे आप लोग फीडबैक कैसे लेते हैं, जो बैंक से जुड़ गए हैं?
हम्म। हम हमारी जो शाखाएँ हैं लगभग सभी सभी चार सौ पैंतालीस शाखाएँ हमारी मॉर्निंग विजिट करती हैं।
जी।
मॉर्निंग विजिट इसलिए करती है कि आप दोपहर में अगर जाते हैं, दिन में, मैंने जो वर्किंग आवर हमारा 10 से 5 के बीच में अगर जाते हैं तो गांव की जनता अधिकतर या तो मजदूर है, खेतिहर मजदूर है, या कहीं बाहर भी जाकर के काम करता है, तो वो उससे मिल नहीं पाते। तो इसलिए हम लोग हम लोगों ने अपने बैंक में मॉर्निंग विजिट का किया। फिर फीट ऑन स्ट्रीट, हम केवल ग्रामीण क्षेत्र में ही नहीं, अगर कस्बाई क्षेत्र में है, शहरी क्षेत्र में है, तो हर सप्ताह में दो दिन नियत किए हैं जिसमें कि वो दो घंटे फीट ऑन स्ट्रीट करेंगे, जाएंगे लोग बताएंगे।
जी। जी। कुल मिलाकर मॉर्निंग विजिट के
हाँ।
और यही कारण है कि जो महिलाएं जो है, जो कभी बैंक का बैंक को देखी नहीं थी, बैंक की सीढ़ियाँ नहीं चढ़ी थी, आज वो बैंक जा रही है, उनसे लाभान्वित हो रही है।
बाद आप लोग उनका फीडबैक जी, जी। उससे लाभान्वित हो रही हैं। जी, आप दोनों का ही बहुत-बहुत धन्यवाद कि आप हमारे स्टूडियो में आए और इस विषय पर हमारे दर्शकों को इतनी महत्वपूर्ण जानकारी आपने दी।
जी,
तो इस कार्यक्रम में इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त।
दूरदर्शन परिवार का भी बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।